दोस्तों, आज हम एक काफ़ी इंपॉर्टेंट वेबसाइट के बारे में समझेंगे। वेबसाइट का नाम है फोरेक्स फैक्ट्री। काफ़ी सारे लोगों को कंफ्यूजन था कि कैसे उसको सर्च करना है, क्या चीज़ें करनी है, समझो। यहाँ पे हम सबसे पहले सर्च करेंगे फोरेक्स फैक्ट्री। सर्च करने के बाद में फर्स्ट हमारी वेबसाइट ओपन हो जाती है। यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। बिल्कुल बेसिक से समझते हैं क्या क्या चीज़ें होती हैं और इन चीज़ों को क्या इंपॉर्टेंस होता है, समझा देता हूँ आपको। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें इन्वॉल्व हो रही हैं। मैं वीडियो जब क्रिएट कर रहा हूँ, रीज़न है कि मुझे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन थे कि भाई इसके ऊपर कैसे चीज़ें होती हैं, सीपीआई क्या होता है, लाइक कोर सीपीआई क्या होता है, कौन-कौन सी न्यूज़ का क्या इम्पैक्ट होता है, हम लोग इसको कैसे आइडेंटिफिकेशन करें। देखो दोस्तों, आपको कुछ चीज़ें एक्सप्लेन कर देना चाहता हूँ। कुछ चीज़ें ना बहुत ज़्यादा सिंपल होती है, बट हम लोग क्या करते हैं, उनको कॉम्प्लिकेटेड बनाकर देखना पसंद करते हैं, क्योंकि हमें पहले से आदत होती है कि कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें शायद ज़्यादा काम करती होंगी, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सिंपल चीज़ें सिंपल ही होती है, बट हम लोग उनको कॉम्प्लिकेटेड बनाकर देखना पसंद करते हैं। यहाँ पे ध्यान से समझना, ये वेबसाइट की मैं बात करूँ तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं बिल्कुल समझा देता हूँ। लाइक यहाँ पे पहले वो चीज़ देखो जो फालतू की है, मैं आपको वो भी बता देता हूँ, क्योंकि काफ़ी सारे लोग जो हैं इन फालतू की चीज़ों में ही जाके अपना समय बर्बाद करते हैं, जो कि इतना समय देने की ज़रूरत ही नहीं है। यहाँ पे क्या है, लाइक trading के बारे में बताते हैं, trading सिस्टम्स के बारे में बताते हैं, trading डिस्कशन चल रही है, समझ रहे हो, बाबा ज्ञान चल रहा है विदाउट एनी रीज़न। कोई भी लाइक वैल्यूएबल चीज़ यहाँ पे ऐसी नहीं है कि मैं आपको बोलूँ डायरेक्टली जाके वहाँ पे सर्च करो एंड उसको यूज़ करो। आप यहाँ पे देखोगे क्या चल रहा है भाई, लेटेस्ट लाइक क्या है, किसने क्या लाइक किया, किसने क्या नहीं किया। इतना खाली समय किसी के पास I don't think होता होगा कि यहाँ पे बैठ के इसको चेक करेगा किसने क्या किया, किसकी बात पे क्या हो रहा है। देखो दो या तीन चीज़ें ही होती है, मार्केट या तो ऊपर जाएगी या मार्केट नीचे जाएगी, थर्ड कंडीशन मार्केट साइडवेज रहेगी। अब इन तीन कंडीशंस के अंदर भी अगर हम इतने सारे लोगों की राय समझेंगे, एक अपनी राय ना मानकर दूसरों की राय समझेंगे तो क्या होने वाला है, कॉमन सा कॉन्सेप्ट है, नुकसान पे नुकसान होने वाला है। तो सबसे पहली बात, फॉर्म वाला पार्ट एग्जिट, इसके अंदर कोई काम करने की जरूरत नहीं है। कितने मेंबर्स हैं, लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं पता है, ज्वाइन करते हैं, मेंबरशिप ले रहे हैं, लॉग इन कर रहे हैं, फिर इनके पास में मैसेजेस आते हैं कि भाई आप क्या कीजिए, इंटरनेशनल Forex market में काम कर लीजिए, और उनको फिर न्यूज़ लाइक कह सकते हो, उनको पता तो होता नहीं कि फोरेक्स इंटरनेशनल इंडिया के अंदर लीगल नहीं है, ये तो बेचारा अपना काम कर रहा है ना। आपने फोरेक्स फैक्ट्री पे गए, आपने यहाँ पे लॉग इन किया, अपना डिटेल शेयर किया, शेयर करने के बाद में इनका काम है कि फोरेक्स ब्रोकर्स जो होते हैं बेस्ट, वो शेयर किए जाएं। अब वो फोरेक्स ब्रोकर इंडिया से हैं, इनको तो नहीं पता ना, ये क्या करेंगे, ये तो शेयर कर देंगे और आप अपना अकाउंट खोलोगे, ट्रेड करोगे और आप फंस जाओगे। ये बात ध्यान रखना। तो इनकी गलती मैं काउंट नहीं करूंगा, गलती हमारी है ना। अगर हम इन चीज में यहाँ पे लॉग इन कर रहे हैं, लॉग इन करने के बाद पता होने के बावजूद भी Forex market इंटरनेशनल हमारे यहाँ पे अलाउ नहीं है, इनका तो काम है शेयर करना, ये तो करेंगे। तो भाई यहाँ पे ध्यान रखो, मेंबरशिप वगैरह लेने का कोई भी चक्कर नहीं है। चलो जी, नेक्स्ट आती है ट्रेड्स की बात करें तो ट्रेड्स के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं। यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें आपको दिखाई दी जा रही होंगी। आप देखोगे यहाँ पे कि क्या-क्या चीज़ें चल रही है, कितने लोग बाय करना चाह रहे हैं, कितने लोग सेल करना चाह रहे हैं, ट्रेडर कौन है, रिटर्न क्या है, कितनी ट्रेड लगी, क्या-क्या चीज़ें हुई, सब कुछ यहाँ पे दिखा रखा है।
इतने सारे लोगों को फॉलो करने की फिर कहूँगा ज़रूरत कुछ भी नहीं है। यहाँ पे आप देखोगे फालतू की चीज़ें हैं, मेरे हिसाब से कोई काम की चीज़ नहीं है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे इंडिया में रहते हुए इंडियन मार्केट में काम करना चाहते हैं। अब इंडियन मार्केट में जब काम करना चाहते हैं तो रूल्स एंड रेगुलेशन हमें पता है, देन डेफिनेटली यहाँ पे कोई भी इंसान अपना कह सकते हो दो सेकेंड भी बर्बाद करने की कोशिश नहीं करेगा। देन बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप। आप यहाँ पे देख रहे होंगे रैंक दिखा रहा है, एवरेज रिटर्न कितना निकला, भाई कितना किया इस अकाउंट ने, कितना इस अकाउंट ने काम किया। इनको कॉपी किया जा सकता है, इंटरनेशनल मार्केट में होता है। बात ध्यान रखना कि मान लो मुझे दिख रहा है ये अकाउंट है तो मैं इस पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद में मुझे दिखा रहा है कि भाई कौन मेंबर था, कितने दिन से इसने क्या ट्रेड ली है, क्या रिटर्न इसका निकल कर आया, कितना अकाउंट इसने कह सकते हो जीरो बनाया, किस पर्टिकुलर ऑर्डर के अंदर ये काम करता है, कहाँ पर ये वर्क करता है, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करके दिखा देता है। हमें इसकी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ट्रेड्स वाला पार्ट जो है वो भी विदाउट एनी रीजन आपके लिए तो नहीं है। यहाँ पे आप फिल्टर लगाओगे, पता नहीं क्या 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 चीज़ें करोगे कि भाई मुझको तो केवल इसी पर्टिकुलर करेंसी में काम करने वाला इंसान चाहिए। सो कॉमन सी बात है, वो इंसान आपको मिल भी गया तो आप क्या करोगे, उसको कॉपी करोगे इंटरनेशनल मार्केट में, जो कि अलाउ ही नहीं है। चलो जी बहुत अच्छा। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे कैलेंडर पे आ जाते हैं। कैलेंडर में क्या होता है, सारे के सारे जितनी भी न्यूज़ होती है ना, वो न्यूज़ का सारा का सारा यहाँ पे कह सकते हो डाटा अवेलेबल होता है। अब कुछ लोग पता है क्या करते हैं, कुछ लोगों के दिमाग में बहुत ज़्यादा कह सकते हो जो पढ़े लिखे लोग होते हैं, कुछ ज़्यादा ही पढ़े लिखे लोग हो जाते हैं, वो क्या करते हैं भाई बैंक हॉलीडे लाइक ठीक है, जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो ठीक है, बट जो फालतू की चीज़ें हैं कि भाई ये क्या है, ये क्या है, इसके ऊपर गूगल कर रहे हैं, इसके ऊपर नोट्स क्रिएट कर रहे हैं। आई डोंट थिंक कि कभी मैंने ऐसा किया होगा कि मैं इसके ऊपर नोट्स क्रिएट करूंगा, फ्यूचर में भी नहीं करूंगा। बट मेरे पास कुछ ऐसे लोग आते हैं जो कहते हैं हमने Forex market से ये चीज़ें सीखी हैं, समझो देखो कैसा लग रहा है, सही है भाई, तुम करना क्या चाहते हो, पीएचडी करना चाहते हो या trading करना चाहते हो। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। trading करने के लिए बुद्धि चाहिए इतनी सी कि भाई ट्रेंड क्या है, क्या चीज़ करनी है, क्या न्यूज़ आ सकती है, उसका इंपैक्ट क्या है, वो दिखना चाहिए। अब जब सामने आपको पूरी रामकथा इन लोगों ने खोल के दिखा रखी है, फिर भी आप खुद देखो यार पूरी कहानी आपको यहाँ पे बता रखी है, फिर भी आप कहते हो नहीं जी हम क्या करेंगे यहाँ पे बिजनेस का कॉन्फिडेंस क्या होता है इसको देखेंगे, एंड ये कौन से लोन है ये देखेंगे, हम यहाँ पे सारी चीज़ें खुद से करने की कोशिश करेंगे, पीएचडी करने की कोशिश करेंगे। बहुत ही गंदा वाला आइडिया काउंट होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या है देखो सारी चीज़ें आती है, कौन कौन सी करेंसीज है, इंपॉर्टेंट करेंसीज, उनके सबके न्यूज़ जितने भी होंगे। लोग यहाँ पे क्या करते हैं, फिल्टर पे जाते हैं। फिल्टर पे जाने के बाद में केवल यूएसडी, जैसे मुझे यूएसडी का काम करना है तो मैं क्या करूँगा, केवल यूएसडी पे अप्लाई फिल्टर करूँगा और देखूंगा भाई क्या क्या चीज़ें यहाँ पे आ सकती है, कैलेंडर में क्या क्या चीज़ें हैं, कौन सी तारीख को क्या चीज़ हो सकती है, ठीक। तो ये कंडीशन यहाँ पे काउंट हो जाती है, बट हमें इसकी भी कोई खास ज़रूरत नहीं है। वो न्यूज़ सेक्शन के अंदर में दिख जाएगा कि कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो आ रही है, हमें केवल उसको देखना है। देन उसके बाद में बात करें मार्केट की, यहाँ पे बात की जाती है मार्केट के अंदर क्या क्या चीज़ें हो रही है। मैं आपको एक चीज़ बोलना चाहूँगा, इतनी सारी चीज़ें क्या आप कर पाओगे? आप खुद सोचो मार्केट के अंदर क्या चीज़ है, कहाँ पे क्या हो रहा है। आपको निफ्टी में भी काम करना है, आपको बैंक निफ्टी में भी काम करना है, आपको ऑप्शन बाइंग भी करनी है, आपको ऑप्शन सेलिंग भी करनी है। मेरे भाई क्या क्या चीज़ें कर पाओगे? एक छोटी सी ज़िंदगी है, उसके अंदर क्या क्या करना चाहते हो?
एक चीज़ पर फोकस करना है, ना कि मल्टीपल चीज़ों पे। वही चीज़ यहाँ पे आ जाती है। अगर मैं बोलूँ आपको न्यूज़ पढ़नी है तो भाई न्यूज़ के लिए क्या है, यहाँ पे आप देखोगे कौन कौन सी न्यूज़ आ रही है। लोग न्यूज़ देख रहे हैं, आगे सीएनबीसी चल रहा है, लोग उसमें ट्रेड ले रहे हैं। भाई सीएनबीसी पे बैठे हुए जो लोग होते हैं उनको पैसे मिलते हैं, बता देना चाहता हूँ। मेरे पास भी काफ़ी सारे ऐसे वीडियोज़ के लिए मैं कहता हूँ तीस तीस हज़ार रुपये एक वीडियो के लिए देने के लिए तैयार हो जाते हैं, ये देने वाले जो लोग होते हैं। मैं बनाता नहीं हूँ वीडियो, क्यों? क्योंकि मुझे पता है वो फर्जीवाड़ा है। बट काफ़ी सारे लोग ऐसा कर भी रहे हैं। एक वीडियो के थर्टी थाउजेंड से फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ तक दिए जाते हैं, डिपेंड करता है कि आप कितने व्यूज़, कितने आपके सब्सक्राइबर हैं। एंड उस कंडीशन में आप सोच सकते हो ये न्यूज़ वाले जो लोग होते हैं ये कितना लेते होंगे, जो सीएनबीसी पर बैठकर बाबा बनते हैं कि भाई ये वाला स्टॉक ऊपर जाने वाला है। सोचो उस इंसान ने कितना पैसा लिया होगा, जो हम जैसे छोटे से इंसान को लाइक कह सकते हो तीस हज़ार चालीस हज़ार देने के लिए तैयार है वो पर्टिकुलर इन्वेस्टर या कंपनी कि भाई आप हमारी कंपनी की तारीफ करो और ये कहो कि मैंने भी अपने पैसे इन्वेस्ट किए हैं। ऐसा मैं क्यों बोलूँ? पर यहाँ पर सीएनबीसी में जो लोग बैठे होते हैं मेरे भाई, उनको बोलने में कोई दिक्कत नहीं आती, क्योंकि वहाँ पे दो दो तीन तीन पाँच पाँच लाख रुपए मिलते हैं with in five to ten second का बोलने का कि ये कर लो, क्योंकि उनको भी पता है कि सीएनबीसी जो है कहाँ पर बैठकर लोग देख रहे हैं, लाइक क्या चीज़ें हो रही हैं, तो उस चीज़ का पैसा बहुत तगड़ा उन लोगों की जेब में जाता है। और ये बात आपको पता होगी, देन डेफिनेटली उनके कहीं भी चीज़ों पर आप कभी भी इन्वेस्टमेंट नहीं करोगे। इस बात को ध्यान रखना। लोग गलती यही करते हैं, टीवी खोल के बैठे हुए हैं, पूरा दिन टीवी चल रहा है। मैं कभी भी ट्रेड करते हुए टीवी ओपन नहीं करता हूँ, रीज़न है उसके पीछे, कॉमन सी बात आती है, विदाउट एनी रीज़न पॉपट नहीं बनना, ठीक है। सो अब यहाँ पे क्या है, अपकमिंग इवेंट वगैरह, ये वेबसाइट की पूरी दिखा रहा हूँ मैं, कोई खास ऐसी चीज़ें नहीं है कि आपको यहाँ पे पीएचडी करने बैठना है, ठीक है। मैं फिर बोल देना चाहता हूँ, ऐसा कुछ भी इस वेबसाइट में काउंट नहीं है। चलो जी नेक्स्ट बात करते हैं, फिर ब्रोकर्स आ जाते हैं। अब बहुत सारे लोग कलाकार ऐसे हैं कि यहाँ पे जाते हैं ब्रोकर्स के ऊपर अकाउंट ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि भाई कितने टाइम का लीवरेज यहाँ पे मिल रहा है। देख रहे हो यहाँ पे one ratio two hundred, one ratio two hundred का मतलब होता है कि भाई अगर आपके अकाउंट में एक रुपया है तो आप दो सौ रुपये तक की ट्रेड ले सकते हो। यहाँ देख रहे हो वन रेशियो थ्री थाउजेंड, मतलब आप खुद समझो एक रुपया होते हुए तीस तीन हजार की ट्रेड आप ले रहे हो, तो मैं कहता हूँ थ्री थाउजेंड टाइम का यहाँ पे लीवरेज काउंट हो रहा है। अकाउंट ऐसे गायब हो जाता है, सेकंड भर में गायब हो जाता है, आपकी मेहनत की कमाई ना ऐसे गायब कर देंगे ये लोग। इसी तरीके से यहाँ देखो हज़ार टाइम तक का, यहाँ पे देखो हज़ार टाइम तक का, फाइव हंड्रेड टाइम तक का, two hundred, three hundred, two hundred. America में जहाँ तक मुझे पता है जो जेन्युइन ब्रोकर्स होते हैं वो केवल टू हंड्रेड टाइम तक का ब्रोकरेज लाइक लीवरेज देते हैं, सॉरी। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो कितने सारे ब्रोकर हैं। अब ये एक्सनेस है ना, एक्सनेस की बात की जाए, यहाँ देखो टू थाउजेंड टाइम्स तक का आपको दे रहा है, ये बता रहा है कि मैं यहाँ से हूँ और प्लस यहाँ पे क्या है, हेडक्वार्टर कहाँ पर है। बहुत सारे लोग यहाँ पे क्या करते हैं, हेडक्वार्टर देखकर खुश हो जाते हैं, अजी ये तो दुबई के अंदर है, सेफेस्ट है। भाई सेफेस्ट नहीं है, दुबई में जाके तुम किसी को पकड़ भी नहीं सकते हो, ये बात भी आ जाती है। तो ये सारे के सारी चीज़ें हैं, कौन कौन सी कितनी करेंसीज देता है ये सिक्सटी नाइन करेंसीज में काम करने के लिए अलाउ करता है। आई थिंक कुछ ऐसा होगा, बेस करेंसीज कितनी कितनी कौन कौन सी है, सारी चीज़ें यहाँ पे दिखा रखा है, ठीक है। स्प्रेड दिखा रखा है, किसमें हाईएस्ट है किसमें लोएस्ट है। ये जो ब्रोकर है ना, ये आपके इंडिया में भाई मेरे लीगली नहीं है। अगर आप सोच रहे हो मैं यहाँ पे जाऊंगा ब्रोकर्स पे, बहुत सारे लोगों के दिमाग में पता नहीं कहाँ से खुजली उठती है, उनको केवल फोरेक्स फैक्ट्री बोला गया है यूएसडी की न्यूज़ देखने के लिए, उनको यहाँ पे जाने की खुजली उठती है कि मुझे जाना है यहाँ पे, और जाने के बाद ब्रोकर पे जाते हैं, फिर अकाउंट यहाँ पे लॉगिन मान लो मैंने क्लिक कर दिया, अब क्या हुआ, यहाँ पे लॉगिन हो गया, वेबसाइट पे आ गया, अब मैं यहाँ पे अकाउंट बना लूंगा। ये कहेंगे पहले पहले फ्री डेमो अकाउंट खोल लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। उसके बाद में क्या है भाई, पैसे भी डाल लो, जब तुमने फ्री खोल लिया तो पैसे कौन डालेगा, वो भी चीज़ आ जाती है। तो इस वजह से ये सारे के सारे जितने भी ब्रोकर है ना, देखो ये जितने भी ब्रोकर आपको दिख रहे हैं, देख लो समझ लो अच्छी तरह, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये सारे के सारे इंडिया में लीगल नहीं है, जबकि ये बेस्ट ब्रोकर्स हैं। ऐसी बात नहीं है कि ब्रोकर्स अच्छे नहीं हैं या ऐसा कोई बात है, बट इंडिया में अगर आप इनके अंदर काम करने की कोशिश करोगे ना, देन डेफिनेटली आप ट्रांजैक्शन अगर अपने बैंक अकाउंट से करोगे तो मेरे भाई आपको पकड़ा जाएगा, कॉमन सी बात है। और अगर आप बाहर से नंबर दो से करोगे तो नंबर दो में तो ऐसा होता है, मान लो मैंने बोला भाई मैं एक्सनेस का लाइक पार्टनर हूँ, तो मैंने आपको बोला भाई ये काम करो, एक्सनेस में पैसा जमा करना है, एक काम करो आप कैश में दे देना, या फिर मैं एक नंबर बताता हूँ उस अकाउंट में ट्रांजेक्शन कर देना। अब आपने ट्रांजैक्शन की तो एक्सनेस को तो नहीं पता ना कि मैंने आपके नाम पे गेम खेल दिया। हो सकता है मैं आपको डेमो अकाउंट दे दूं, मेरे क्लाइंट को एक को डेमो अकाउंट दिया हुआ था और उसको कह सकते हो उसको लग रहा है बेचारे को लॉस हो रहा है, बट मैं उसको देखकर पहचाना कि तो डेमो अकाउंट है, उस पर डेमो लिखा ही नहीं था एक्चुअल में। तो ऐसा भी हो रहा है मार्केट के अंदर, इन ब्रोकर्स के तहत नहीं, लाइक फर्जी ब्रोकर्स हैं। ये ब्रोकर्स बहुत अच्छे होते हैं बट इंडिया में रहते हुए इनमें काम नहीं करना होता। ठीक है मेरे भाई, यहाँ तक की बातें क्लियर हुई। अभी तक के मैंने लॉगिन तक नहीं किया है। क्यों नहीं किया? क्योंकि मुझे जरूरत ही नहीं है। लॉगिन कर क्यों रहे हो आप, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। ये चीज ध्यान रखने की आ जाती है जब किसी चीज की हमें एक छोटी सी जरूरत है तो मेरे भाई उस छोटी सी चीज को करने के लिए काम करो ना, क्यों आप यहाँ पे पूरा मतलब पूरी लॉगिन पूरा सब कुछ करते हो। अब आ जाते हैं मेन मुद्दे पर। देखो यहाँ पे न्यूज पे क्लिक किया, यहाँ पे आपने देखा क्या क्या चीजें हैं, लाइक यहाँ पे ट्रेड पे, फोरम पे, फोरेक्स फैक्ट्री पूरी की पूरी आपने देख ली। अब यहाँ पे हम आ जाते हैं, यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि क्या क्या चीज़ें हमें करनी है। सबसे पहली चीज़, हम भाई इंडिया में रहते हैं, ठीक है। मैं ये वीडियो स्पेशली कहने पर बना रहा हूँ, तीन से चार क्लाइंट आई थिंक मैसेज थे रात से। मैं बता देना चाहता हूँ इस पर काम करना मोस्ट ईजी वर्क है। केवल और केवल हम लोग इसको आइडेंटिफाई करते हैं कि भाई ट्रेड का ट्रेंड क्या रह सकता है। अगर मान लो कोई नेगेटिव न्यूज़ आने वाली है तो मैं क्या करूंगा, अपनी पोजीशन को बांध दूंगा कि भाई अगर नेगेटिव न्यूज़ आ गई तो मुझे कोई प्रॉब्लम ना हो। सिंपल सी बात आती है, देखो ध्यान से समझो। पहले सबसे पहले आपको क्या करना है, ऊपर जाना है टाइमिंग पे, टाइमिंग को चेंज करो। हम इंडिया में रहते हैं तो इंडिया वाला टाइम चेंज किया मैंने, यहाँ पे ओके किया। ओके करने के बाद में अब यहाँ पे क्या है, मैं फिर से यहाँ पे बाहर फ्रंट पेज पे आ गया। सेकंड स्टेप मुझे इसमें फॉलो करना है, फालतू की चीज़ें नहीं करनी है। ये फिल्टर वाला ऑप्शन दिख रहा है ना, यहाँ पे मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद में भाई ये सारी चीज़ें मुझे यहाँ पे बाबा थोड़ा ना बनना है कि सबकी न्यूज़ देखनी है, क्या क्या चीज़ें हैं। मुझे केवल और केवल कुछ पेयर्स चाहिए। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो चार पेयर में करते हैं, लाइक जीबीपी euro and USD के अंदर भी, बट मैं नहीं करता, मैं केवल यूएसडी आईएनआर में काम करता हूँ। तो यूएसडी की न्यूज़ देखूंगा, आईएनआर की न्यूज़, आरबीआई ने कोई पॉलिसीज क्रिएट की होगी तो उसका इंपैक्ट आने वाला है, या कोई नेगेटिव न्यूज़ या पॉजिटिव न्यूज़ आरबीआई की तरफ से हमारे इंडियन मार्केट में होगी, देन उसका इंपैक्ट आने वाला है। बस इसको मैंने अप्लाई फिल्टर पे क्लिक किया। फिल्टर पे क्लिक करते जो इतनी सारी चीज़ें आपको दिख रही थी ना मेरे भाई, वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ से गायब हो चुकी है। अब आप यहाँ पर खुद देख लो कि आपके सामने क्या दिख रहा है। बारह तारीख है आज की जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये दिखा रहा है कि भाई शाम को पाँच बजे एक न्यूज़ आने वाली है। इस न्यूज़ का क्या है इंपैक्ट, कैसा होने वाला है, लो इंपैक्ट है एक्सपेक्टेड। अगर न्यूज़ नेगेटिव या पॉजिटिव भी आए तो अपने पापा का कुछ नहीं जाना। यहाँ पे क्या है, शाम के छह बजे एक न्यूज़ आने वाली है जिसका हाई इंपैक्ट हो सकता है। इसके बाद में फिर छह बजे और भी न्यूज़ है, एक ही टाइम पे काफ़ी सारे रिलीज हैं। देन रात के साढ़े ग्यारह बजे एक यहाँ पे रिलीज है। अब मुझे नहीं पता ये F O M C meeting क्या होता है, मुझे जानने की जरूरत भी क्या है मेरे भाई। मुझको कौन सा यहाँ पे पीएचडी का एग्जाम देना है कि मैं Forex trading कर रहा हूँ भाई मेरे से एग्जाम ले लो, मुझे खुद नहीं पता, मैं इतने दिनों से इसको देख रहा हूँ। सिंपल सी बात आती है, वो चीज करो जो काम की है, विदाउट एनी रीजन आ बैल मुझे मार, ये वाली चीज करने की कोई भी जरूरत नहीं है। सीपीआई क्या है, कोर सीपीआई क्या है, कैसे काम करता है, अरे मेरे भाई तुमको उससे करना ही क्या है, खुद सोचो तुम। तो ये तरीका हुआ। यहाँ पे आने के बाद में आप कहोगे कि भाई इनको कैसे न्यूज़ को देखना है, क्या चीज़ होती है। देखो यहाँ पे कुछ चीज़ फोकस करना है। यहाँ पे लिखा है एक तो फोरकास्ट, ठीक है, यहाँ पे प्रीवियस लिखा है कि पहले क्या हुआ था, देन एक्चुअल। अभी तक यहाँ तक डाटा नहीं आया है, तो डाटा नहीं आया इसका मतलब क्या है। देखो मैं पिछले दिन जाता हूँ, पिछले दिन वाली न्यूज़ पे सारा डाटा आया हुआ होगा। जैसे यहाँ पे पिछले दिन कोई खास न्यूज़ नहीं थी, देन उसके बाद में भी न्यूज़ नहीं थी खास। यहाँ पे देखते हैं आराम से पीछे की तरफ कोई नेगेटिव न्यूज़ हो। देखो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप देखोगे तो क्या चीज़ थी, यहाँ पे बताया जा रहा है सात तारीख में कि भाई शाम के छः बजे के आसपास न्यूज़ आई थी। एवरेज हाउसिंग अर्निंग क्या होती है, नॉन फार्म एम्प्लॉयमेंट चेंजेस क्या हैं, अनएम्प्लॉयमेंट रेट क्या है, ये सारी चीज़ें यूएसडी अमेरिका के बारे में आया। तो मैंने क्या किया, मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ, ये जो फोल्डर दिख रहा है ना डिटेल, ओपन डिटेल, यहाँ पे क्लिक किया। अब यहाँ पे जाके मैं इसको चाहूँ तो सोर्स को देख सकता हूँ, भाई सोर्स कौन था, कौन सी अथॉरिटीज़ होती हैं जो इसको पब्लिश करती हैं। इतना बाबा ज्ञान हमें करने की जरूरत है ही नहीं। मेजरमेंट क्या होता है हमें नहीं पता क्या करना है। यूजुअल इफेक्ट क्या हो सकता है, एक्चुअल जो हमारा एक्चुअल डाटा निकल कर आया ना, लिखा होता है एक्चुअल डाटा अगर ज़्यादा आता है, ज़्यादा आता है किससे ज़्यादा आता है, जो हमने यहाँ पे फोरकास्ट किया होता है कि भाई इतना आना चाहिए, अगर उससे ज़्यादा आ जाता है, लाइक पहले वाले से भी ज़्यादा आ जाता है, प्रीवियस में था, देन उस कंडीशन में वो क्या है उसके लिए गुड फॉर करेंसी। अब जब हम यूएसडी की बात कर रहे हैं तो मेरे भाई आप खुद कॉमन सेंस लगाओ ना, जब यूएसडी की बात होगी तो क्या जीबीपी पे थोड़ा ना इंपैक्ट जाएगा। अगर यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट रेट सही से आता है, पॉजिटिव आता है, देन यहाँ पे क्या चीज होगी, एक्चुअल लेस देन फोरकास्ट लिखा हुआ है, एक्चुअल लेस देन फोरकास्ट, तो फोरकास्ट कितना था 3.6 और निकला कितना 3.5, मींस कम हुआ, सॉरी यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट रेट कह सकते हो, थोड़ा कम हुआ अनएम्प्लॉयमेंट रेट, तो इस कंडीशन में वो पॉजिटिव न्यूज काउंट हुई। लिखा रहा ना actual less than forecast, then it is good for currency. चलो जी ऊपर की तरफ देख लेते हैं इसमें क्या है। यहाँ पे देखेंगे एक्चुअल ग्रेटर देन, यहाँ पे देख रहे हो चेंजेस आ गए, एक्चुअल ग्रेटर देन किससे, जो हमारा फोरकास्ट किया गया। तो यहाँ पे क्या है 236 के है, यहाँ पे 228 के है। तो भाई हमें नहीं पता है क्या है के कितना करना है क्या करना है, अपना कोई लेना देना नहीं है उससे, हमें तो केवल इतना है भाई पॉजिटिव आया तो गुड, अच्छी बात है करेंसी के लिए।
नेगेटिव आया। यहाँ पे लिखा रहा है कि actual greater than forecast is good. यहाँ पे क्या है, एक्चुअल जो आया बिल्कुल सेम ही आया फोरकास्ट के बराबर, ठीक है। सो ना तो कोई पॉजिटिव न्यूज का इंपैक्ट पड़ा होगा इसका, ना कोई नेगेटिव का पड़ा होगा। इतनी सी चीजें मैंने यहाँ पे देख ली। अब इसके अंदर अगर कोई कहने लगे मुझे पीएचडी करनी है या कुछ ऐसी चीजें करनी है, देन डेफिनेटली आप क्या कर सकते हो, हायर एजुकेशन के लिए जा सकते हो कि मुझे तो भाई फोरेक्स एजुकेशन के अंदर कह सकते हो पीएचडी की एक डिग्री चाहिए। भाई वो चीज़ें हम लोग नहीं कराते, ना मेरे बस का है ना मैं करता। तो कॉमन सा कॉन्सेप्ट आप समझ लीजिए। काम करने का ना तरीका सिंपल ही है यार, हम लोग इसको कॉम्प्लिकेटेड लेकर जा रहे हैं, ठीक। अब देखो मान लो मैं यहाँ पे बोलता हूँ, आज की बात करें, जब मैं वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ तो यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे दिखा रहा है कि भाई शाम के छः बजे के आसपास नेगेटिव न्यूज़ हो सकती है, हाई इंपैक्ट न्यूज़ आ सकती है। अब इस न्यूज़ का पॉजिटिव इंपैक्ट भी हो सकता है, ऊपर भी भाग सकता है यूएसडी आना, नीचे भी भाग सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। अगर मेरी क्वांटिटी हाई है, मैंने बोला मैंने सौ क्वांटिटी को बाय करके रखा हुआ है क्योंकि मेरा ओवरऑल ट्रेंड अप रहता है, तो मैं अप ट्रेंड में कंटिन्यू करना चाहता हूँ यार। तो उस कंडीशन में सौ लॉट अगर मैंने बाय किए हुआ, मुझे पता है कि भाई शाम को मेरी नेगेटिव न्यूज़ या पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है, तो उस कंडीशन में अगर मैं अपनी पोजीशन को बांध कर चला जाऊंगा, मतलब मैंने सौ लॉट मान लो जून मंथ के बाय कर रखे हैं और मैंने जुलाई मंथ के सेल कर दिए, उस कंडीशन में आप कहोगे एग्जिट भी तो कर सकते थे। नहीं मेरे भाई, अगर यहाँ पे नेगेटिव न्यूज़ आ गई तो क्या होगा, यूएसडी आना नीचे की तरफ बेसिकली अगर गिर जाता है नेगेटिव न्यूज़ के ऊपर नीचे की तरफ गिर जाता है, तो उस कंडीशन में मैं अपनी सेल वाली ट्रेड के अंदर प्रॉफिट बुक करूंगा। और अगर वो ऊपर भाग जाता है तो अपने पापा का क्या जाता है भाई, हम तो वैसे भी उसको ट्रेड को एग्जिट ही करने वाले थे ना, क्यों हम इस नेगेटिव इंपैक्ट वाली जो न्यूज़ होगी उस पर्टिकुलर टाइम पर किसी भी एक्टिव ट्रेड में नहीं रहना चाहते थे। तो ये थोड़ी सी स्ट्रेटेजिकल पार्ट हो जाता है। आप खुद समझो, कॉमन सेंस लगाओ कि पॉजिटिव एंड नेगेटिव का गेम है, सिंपल सी बात है। और जबकि हमें पता है कि ओवरऑल ट्रेंड अप है, फिर भी हम लोग डरते हैं किस चीज़ को लेकर कि भाई नीचे गिर गया तो, भाई नीचे गिरने का मतलब है एक बेटर अपॉर्चुनिटी। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कहते हैं इन्वेस्टमेंट करनी है, इन्वेस्टमेंट करनी है। मेरे भाई देखो यार, जब वो नीचे बॉटम पे होता है तब आप कहते हो तो गिर गया, इसके अंदर कैसे इन्वेस्टमेंट करें। जब वो टॉप पे आ जाता है तब आप कहते हो अरे यार ये तो बहुत ऊपर आ गया, अब इसमें कैसे इन्वेस्टमेंट करें। तो भाई एक काम कर सकते हो आप ना, आप एफडी करा सकते हो। एफडी कराने के बाद में कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, सारा काम जो है बैंक करता रहेगा। आप केवल क्या करो, सात परसेंट छः परसेंट जो भी आपको सालाना मिलता है ना उसमें खुश रहो। तो ये तरीका आप यूज कर सकते हो। बाकी देखो काम करना है तो देखो प्रॉफिट लॉस ऊपर नीचे होगा, और जो इंसान सही जगह पर बिल्कुल बॉटम पे जाके यार एंट्री कर पाएगा ना अपॉर्चुनिटी को देखते हुए, वही यहाँ पे एक्चुअल में प्रॉफिट भी गेन कर पाएगा। अब आप खुद समझ सकते हो काम करने का तरीका क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कंफ्यूज्ड हैं, पता नहीं क्यों कंफ्यूज हैं उनको यहाँ पे देखने में मुझे नहीं लगता इसमें कोई ऐसी रॉकेट साइंस वाली चीज़ मैंने बताई है, ना ही मुझे कुछ पता है कि ऐसा कुछ रॉकेट साइंस मैं आपको बता दूंगा सीपीआई डाटा ये आए तो ऐसा करना। अरे भाई क्यों करना है, यहाँ पे सिंपल सिंपल लिखा हुआ है कि एक्चुअल अगर जो आएगा वो ग्रेटर देन हुआ फोरकास्ट से, तो कॉमन सी बात है वो गुड है, अच्छा है करेंसी के लिए। अब इससे हमें और ज्यादा क्या लेना चाहते हो यार, इतनी सारी चीजें ये पर्टिकुलर वेबसाइट ने आपको बता दी, ठीक। अब इस वेबसाइट पे जाके आप गलत चीज करो, मींस ब्रोकर ओपन करो, ब्रोकरेज अपना ब्रोकर ओपन करो इंटरनेशनल जो कि अलाउ नहीं है, यहाँ किसी को फॉलो करो, यहाँ की न्यूज पढ़ो, वो आप खुद का अपना टाइम पास कर रहे हो ना, वो करते रहो, आपको फील होना चाहिए मैंने कुछ trading की, ये अपनी अपनी पर्सनल चॉइस है, ठीक। मैं यहाँ पे आके मॉर्निंग में केवल न्यूज़ देखता हूँ, न्यूज़ भी क्या इंपैक्ट कितने बजे आएगा, क्या टाइमिंग है, अगर मुझे लगता है कि हाँ भाई इंपॉर्टेंट न्यूज़ है देन उस कंडीशन में मैं अपनी पोजीशन को बांध दूंगा, लगता है कोई दिक्कत की बात नहीं है देन उस कंडीशन में मैं उसको कंटिन्यू रहने दे सकता हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम काउंट नहीं होती। सो आई विश कि यहाँ तक की बातें यार पूरी की पूरी क्लियर हो गई होगी। फिर भी किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है तो करना क्या है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने नंबर दिए हुआ है, ठीक है, वहां पे जाके आप इजीली मैसेज कर सकते हो। मैं या मेरी टीम आपको डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर लेगी व्हाट्सएप पे ही एंड आपको प्रॉपरली समझा देगी कि क्या क्या आपकी प्रॉब्लम है, क्या आपके माइंड में कह सकते हो केमिकल प्रॉब्लम्स क्रिएट हो चुकी है कि भाई नहीं जी मैं तो पूरा का पूरा पीएचडी करूंगा या करूंगी, तो देन उस कंडीशन में भाई कोई कुछ नहीं कर सकता, आपको जो करना है कर सकते हो, क्योंकि सिंपल सी बात है जिस चीज़ को जितना समय देना चाहिए उतना ही समय देना चाहिए। अब आप कहने लगो मैं तो पूरे पूरे दिन फोरेक्स फैक्ट्री पे ही बैठा हूँ या बैठी हूँ, उस कंडीशन में भाई वो आपकी प्रॉब्लम है, ठीक है, उसमें मैं कुछ नहीं कह सकता। इससे ईजी वीडियो यार, इससे ईजी कह सकते हो कॉन्सेप्ट जो है ना मैं नहीं समझा सकता। सिंपल सी बात है यार, जब चीज सामने लिखी हुई है आपको केवल ध्यान रखना है कि इंपैक्ट आने वाली न्यूज आ रही है या नहीं आ रही है। अब सोचो ये सारी चीजें ये तो एजेंसीज डालती हैं, ठीक है, ये एजेंसीज है भाई कौन डाल रहा है, ब्यूरो ऑफ लेबर स्टेटिस्टिक्स इन्होंने डाल दिया। अब मैं कहाँ सर्च करता फिरूंगा गूगल पे बैठ के कि भाई जी कौन सी सीपीआई कब रिलीज होगी, कौन सा डाटा होगा, ये सारा काम इन्होंने फोरेक्स फैक्ट्री वालों ने कर दिया ना। अब इस काम को आपको बना बनाया जो मिल रहा है उसको आप यूज भी नहीं कर पा रहे हो, देन भाई आप trading नहीं कर पाओगे। ये बात सच है, ये बात ध्यान रखना, क्योंकि मार्केट के अंदर वही इंसान पैसे बना सकता है जो स्टेबिलिटी के साथ वर्क करता होगा, ऐसे नहीं कि बस मन कर रहा था मैंने ट्रेड कर ली। सो आई विश ये सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर।